तो दोस्तों आज का दिन मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है, because आज के दिन मेरा चैनल लॉन्च हुआ था और आप जाकर के अबाउट में चेक भी कर सकते हो कि मेरा 14 फरवरी 2021 को हुआ था, लेकिन आज 14 फरवरी 2022 तो मेरे चैनल को पूरा एक साल हो गया है। तो आज मैं आपको कंप्लीट अपने एक साल की जर्नी में आपको बताऊंगा कि किस तरह की मेरे साथ प्रॉब्लम्स आई हैं और मेरी वीडियोस में मैंने क्या मिस्टेक की है और मेरी वीडियो अब तक कोई भी वायरल क्यों नहीं हुई है। तो कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। वीडियो एंड तक ज़रूर देख लेना। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो बातें और बताना चाहता हूँ। आज के दिन ही वैलेंटाइंस डे मनाया जाता है, तो सबसे पहले आपको हैप्पी वैलेंटाइंस डे जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं। एंड सेकंड, जो बहुत दुख भरी कहानी है, आज के दिन ही हमारे पुलवामा में अटैक हुआ था जिसमें हमारे कुछ जवान शहीद हो गए थे। मैं उन जवानों के लिए दुख जाहिर करता हूं और मैं उनके पेरेंट्स को भी नमन करता हूं जिन्होंने इतने अच्छे जवान पैदा किए। तो दोस्तों अब मैं वीडियो को अपनी शुरू कर लेता हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि भाई आपको क्या नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा क्या करना है आपको वीडियोस के अंदर। दोस्तों आज के दिन मेरे को एक साल कंप्लीट होगा यूट्यूब पे। तो दोस्तों काफ़ी मुश्किलों का मैंने सामना किया है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स मैंने फेस की हैं। आज मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ क्या क्या प्रॉब्लम्स मैंने फेस की हैं और आपको ये मिस्टेक्स नहीं करनी है जो मैंने की हैं। नंबर वन, अगर मैं जो नहीं करनी है आपको वो मैं आपको बता देता हूँ। एक पॉइंट मैं और ऐड ऑन करना चाहता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले। भाई कोई सपोर्ट नहीं करता किसी को आज के टाइम में। हाँ, अगर आपको वो उसी सेम बंदे को अगर आप पेमेंट दोगे कि भाई मैं आपको इतना पेमेंट दूंगा और आप मेरे को थोड़ा सपोर्ट कर दो, तो भाई भले ही वो मान जाए, लेकिन आज के टाइम में सपोर्ट करने के लिए कोई तैयार नहीं होगा भाई। तो दोस्तों अगर आप भी सोच रहे होंगे भाई इस ये हमें प्रमोट कर देगा, ये हमें प्रमोट कर देगा, हमारा यार दोस्त, भाई कोई किसी को सपोर्ट नहीं करता। ये मैं अपनी खुद की बीती बता रहा हूँ भाई। तो इसलिए जो कुछ करना है आपको खुद करना है भाई। जो भी कुछ आपको यूट्यूब से रिलेटेड करना है, चाहे आपको यूट्यूब ऑफलाइन बिजनेस हो या ऑनलाइन बिजनेस हो, कोई किसी को सक्सेस होते हुए देखना पसंद नहीं करता आज के टाइम में। ये सोचता है कि भाई ये सक्सेस क्यों हो रहा है, इसको नीचे कैसे गिराया जाए, ये सब चल रहा है भाई। और एक दिन जो लोग ये सोचते हैं ना कि इसको नीचे कैसे गिराया जाए, वही नीचे गिर जाते हैं भाई। अगर जो जो सक्सेस की जो सक्सेस की सीढ़ियों पर चढ़ रहे हैं, अगर वो बगैर सोचे समझे कि भाई मेरे पीछे कौन क्या बुराई कर रहा है, मेरे को क्या लोग कह रहे हैं, अच्छा कंटेंट नहीं बना रहा है, बुरा कंटेंट बना रहा है, मेरे को तो आगे बढ़ता जाना है भाई। तो आपको दोस्तों, आप जो भी कंटेंट बना रहे हो बस आपको आगे बढ़ते जाना है यार। आपको बहुत लोग गिराने की कोशिश करेंगे, आपको गिरना नहीं है लेकिन, ठीक है, आपको गिरना नहीं है और आपको पेड़िए चढ़ती जानी है, चढ़ती जानी है, चढ़ती जानी है। क्योंकि भाई जब रोड़ा आएगा ना रास्ते में, उसको आपको जब तक उसको साफ नहीं करोगे तब तक आपको आगे, आप जब तक आप उसको हटाओगे नहीं रास्ते में से, तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो आपको ये जो रोड़ा आएगा साइड में, जो रोड़ा आता है रोड पे चलते हुए, उसको हटाना है और आगे बढ़ते चले जाना है। दोस्तों मैंने जब अपना चैनल लॉन्च किया था, याद है मेरे अच्छे से, मैंने 3 बार अपने चैनल को छोड़ा था बीच में। मतलब जब जब मेरे पास ऑडियंस आई, जब जब मैंने अपना चैनल छोड़ा है भाई।
मतलब तीन बार मेरा जो प्रमोशंस हुआ वो जुन्नू के टेक चैनल पर हुआ, क्योंकि तीन तीन मैंने इंटरव्यू लिए थे। सबसे पहले आठ लाख पे लिया, फिर वन मिलियन पे लिया, फिर वन मिलियन के बाद लिया। तो तीनों जो मेरी वीडियो थी वो उनके कम्युनिटी में गई है और वहाँ से मेरे को ऑडियंस आई है, ऐसी बात नहीं है। जब ऑडियंस आई तो मैंने चैनल पर कोई वर्क ही नहीं किया भाई। तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक करी है मेरे। आज ही मैं इस चीज़ को ब्लेम करता हूँ अपने आप को कि भाई काश मैं उस टाइम भी मेहनत कर लेता। मतलब जब मेरे पास ऑडियंस थी तब मैंने वीडियो नहीं डाली, जब ऑडियंस नहीं थी तब मैंने वीडियो डाली है। तो जब आपके पास ऑडियंस आए तो भाई आपको एक अच्छा कंटेंट देना है उसको, ताकि मतलब ये है कि अगर आपका कोई प्रमोशंस कर रहा है, ठीक है, आपका अगर कोई प्रमोशन करता है और वहाँ से ऑडियंस आपके पास आती है तो भाई आपको उस बंदे से बेटर कंटेंट आपको देना पड़ेगा। जैसा आपके पास ऑडियंस आती है, जहाँ से भी आती है, तो भाई आपको एक अच्छे अच्छा कंटेंट देना पड़ेगा, उससे बेहतर देना पड़ेगा, तब जा करके आपके पास ऑडियंस रुकेगी। भाई आप ऑडियंस तो ले लोगे कहीं से भी, चाहे कोई आपका यूट्यूबर प्रमोट कर दे या आप एडवर्ड के थ्रू आप अपने चैनल्स को प्रमोट करा लो, अपनी वीडियोज़ को प्रमोट करा लो, या कहीं से भी इन्फ्लुएंस होकर के कहीं से भी किसी भी चैनल से आपके पास अगर जो आपका कोई यार दोस्त यूट्यूबर से अगर आपके चैनल को प्रमोट कर देता है और वहाँ से आपके पास ऑडियंस आ जाती है, तो वो आपके पास ऑडियंस तभी रुकेगी अगर आपका बेहतर कंटेंट है, उससे बेहतर कंटेंट है जिसने आपको प्रमोट किया है, तभी आपके पास ऑडियंस आएगी। नहीं तो आपके पास ऑडियंस आ तो जाएगी लेकिन चली जाएगी यार। तो उस फिर उस ऑडियंस का क्या फ़ायदा भाई, उस प्रमोशंस का क्या फ़ायदा कि अगर हम किसी का फोर्स लगा करके हमारे पास ऑडियंस आ गई है, ठीक है। ऐसे ऐसी ऑडियंस लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसी ऑडियंस से बेहतर है कि हम अपना ही काम करते रहें, हमारे पास जितने भी व्यूज़ आ रहे हैं पचास साठ सौ डेढ़ सौ, हम उसमें ही खुश हैं, पहली चीज़। अब दूसरी चीज़ क्या है भाई, मेरे अच्छे से याद है इस इस एक साल के अंदर मैंने एक भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर वीडियो नहीं बनाई, और मैंने आज तक, मेरे याद है भाई अच्छे से, चैनल पर एक भी यूट्यूब की अपडेट्स नहीं डाली है भाई। तो जो ऑडियंस आपके पास आती है, जो जेन्युइन ऑर्गेनिक आपके पास ऑडियंस आती है, वो आती है आपके ट्रेंडिंग टॉपिक से या आपकी जो आप यूट्यूब की जो अपडेट्स बताते हैं उनसे आती। तो ये मैंने कुछ भी नहीं किया भाई अपने चैनल पर, लेकिन अब एक साल कंप्लीट हो गया तो ये सब चीज़ें अब समझ में आ रही हैं। जब हम किसी यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हैं ना भाई, और वो सब ये यही बातें बताता है, तो शायद हम उस टाइम इग्नोर कर देते हैं उसको, ठीक है। जब हमारे सामने हम उस चीज़ को फेस कर रहे हैं, अब हम उस चीज़ को समझ चुके हैं, जब जा कर के हमें समझ में आता है कि भाई हमने क्या मिस्टेक करी है अपने चैनल्स के ऊपर, ठीक है। तो आपको ये ऐसी ये वाली गलती नहीं करनी है, आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर वर्क करना है और आपको यूट्यूब की अपडेट्स भी डालनी है। मतलब आपको ये तो काम करने पड़ेंगे अगर आपको एक्टिव ऑडियंस चाहिए। और दोस्तों अगर आपको लाइफ में कुछ करना है ना भाई, एक चीज़ को पकड़ लो भाई, उसको छोड़ो मत, चाहे वो यूट्यूब हो या इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो। अगर आपको एक चीज़, एक निश पर आप वर्क करना शुरू कर दोगे, या अगर आप ऑफलाइन भी वर्क कर रहे हो, मानने की बात है कोई पानी पूरी बेच रहा है या किसी ने अपना मोमोज का ठेला लगा रखा है, अगर वो उस चीज़ को पकड़े रखेगा तो भाई मैं कह रहा हूँ उसको सक्सेस होने से कोई रोक नहीं सकता।
अगर हम एक चीज़ को पकड़ के रखेंगे ना भाई, हम यूट्यूब है, यूट्यूब से रिलेटेड हम काम करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, एक साल हो गया भाई मेरी कोई वीडियो वायरल नहीं हुई अब तक, लेकिन मेरे अंदर इतनी कंसिस्टेंसी है, इतना मेरे अंदर मोटिवेशन है कि मैं अब तक रुका नहीं हूँ, कभी भी डिमोटिवेट नहीं हुआ हूँ मैं। अपने मेरी, आप मेरी पुरानी वीडियो में भी अगर आपने सुने होगा ये वर्ड, तो भाई मैंने यूँ कहा था कि अगर मेरे एक भी व्यूज़ ना आए ना, मैं फिर भी यूट्यूब पर वर्क करूँगा, क्योंकि भाई एक जो जुनून है ना भाई, उसको रुकने नहीं देना यार। जुनून के साथ साथ अपने, अपने जो वर्क है उसको हार्ड करना है, और आपको हार्ड वर्किंग, आप भाई यूट्यूब पे ग्रो होने के लिए हार्ड वर्किंग बहुत ज़रूरी है। अब चलो हार्ड वर्किंग की बात आ गई तो भाई बता ही देता हूँ, मुझसे ज़्यादा हार्ड वर्क कौन कर सकता है यार। लोग एक साल के अंदर तो पता नहीं कितना चैनल बना बना के दूसरे खोल लेते हैं, यार ये नहीं चल रहा इसको बंद करो दूसरा चैनल खोल लेता हूँ। लेकिन मैंने कंटिन्यू एक साल इस चैनल को दिया है भाई, जिससे मैंने 180 वीडियो मैंने अपलोड कर चुका हूँ भाई। 180 वीडियो विच विद अच्छे कंटेंट के साथ, अच्छे प्रेजेंटेशंस के साथ, जिसमें मैंने अपनी वैल्यूज़ ऐड करी हैं। अगर आप मेरे चैनल्स को देखते हो तो भाई मैंने बहुत मेहनत करी है दोस्त, और मुझे पता है एक दिन ये वीडियो वायरल जरूर होंगी। उसके यहाँ देर है अंधेर नहीं है दोस्तों। हमारी मेहनत जो हम कर रहे हैं ये जाया नहीं जाने देगा खुदा, उसको हमें एक दिन उसका फल मिलेगा और 101% मिलेगा, मुझे विश्वास है। अगर हम इसी तरह से अपने काम को करते गए और इसी, इसी मेहनत के साथ, इसी लगन के साथ अगर हम अपने काम को बढ़ाते गए, हम यूनिकनेस अपने कंटेंट के अंदर लेके आएंगे, हम हार्ड वर्किंग करेंगे, हम एडिटिंग में इंप्रूव करेंगे, हम कंटेंट में इंप्रूव करेंगे, हम कैमरा में इंप्रूव करेंगे, ज़रूर हम अपनी वीडियोस को वायरल करा सकते हैं। जब हम वीडियो बनाते हैं हम खुद ही सेटिस्फाई नहीं होते हैं। जब तक आप खुद सेटिस्फाई नहीं होंगे ना, हाँ यार ये वीडियो मैंने बहुत अच्छी बनाई है और भाई इस पर अच्छा रीच भी आएगा, तो भाई ज़रूर आता है यार। ये मैंने प्रैक्टिकली करके देखा है, जिन, जिस वीडियोज़ के अंदर मैंने वैल्यूज़ ऐड करी हैं, अच्छा कंटेंट दिया है, उनमें उनसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं जो मैं उनसे पहले बनाता था, उनसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं। क्योंकि जब हम कोई अच्छे से काम करते हैं और उस वीडियो को हम 101% अपना देते हैं, वो चलती है वीडियो यार, ठीक है। तो भाई मेहनत बहुत ज़रूरी है आपको अपने चैनल पर करना, हार्ड वर्किंग बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और आपको यूनिकनेस लानी है अपने कंटेंट के अंदर, क्योंकि सब चीज़ सब लोग सेम ही कर रहे हैं, आपको लोग किस तरह से पहचानेंगे, आपकी खुद की एक आइडेंटिटी होनी चाहिए। आप अपनी जब आइडेंटिटी बनाओगे आपको लोग उस आइडेंटिटी से जानेंगे, ये ये बंदा है जिसने अपना एक, जिसने यूनिक किया है कुछ। जिस तरह से थारा भाई जोगिंदर ने कुछ यूनिक किया था, इस वजह से लोग जानते हैं। कैरी मिनाटी ने कुछ यूनिक किया हुआ है, इस वजह से लोग जानते हैं। भुवन बाम ने यूनिक किया हुआ है, अमित भड़ाना ने यूनिक किया हुआ है, इसलिए इस वजह से इन लोगों की आइडेंटिटी बन गई है। इनके कुछ डायलॉग्स जो दर्शाते हैं कि हाँ कि ये डायलॉग इसका है, ये डायलॉग इसका है, तो मतलब उन्होंने डायलॉग्स में ऐसा अपने आप को निखारा है कि आज आप उनका कोई भी डायलॉग कहीं पर भी बोल दो, कोई भी बता सकता है ये डायलॉग किसका है। तो उन्होंने यूनिकनेस लाई, उन्होंने एक आइडेंटिटी बनाई, तो वो आइडेंटिटी आपको भी बनानी है भाई कि आपकी वीडियो कोई भी देखे तो आपको मतलब कोई भी देख करके बोल सकता है कि हाँ यार ये वो बंदा है जिसका चैनल है, ये इस ये उस बंदे की वीडियो है। दोस्तों मैंने अपना चैनल 3 बार छोड़ा है, 3 बार मतलब एक एक हफ्ते के लिए 3 बार छोड़ा है मैंने अपना चैनल। 7 दिन एक बार छोड़ा था, शायद कुछ प्रॉब्लम थी, सात दिन एक बार छोड़ा, फिर सात दिन एक बार छोड़ा। जब जब मैंने चैनल छोड़ा, जब जब चैनल डाउन हुआ है, मतलब मैंने यही देखा, अगर हम कंसिस्टेंसी से वर्क कर रहे हैं, डेली वीडियोस जारी हैं, तो हमारे पास डेली न्यू विजिटर्स आएंगे और न्यू सब्सक्राइबर्स आएंगे। और अगर हम वीडियोस बनानी छोड़ देते हैं तो भाई हमारी जो ऑडियंस है ना भाई, वो भी चली जाती है यार। तो हमें अपनी डेली वीडियोस बना करके उन लोगों को अपने साथ रखना है और उनको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाना है, ताकि हमारी वीडियोस से वो सीखें, अपनी वीडियोस के अंदर उनको इम्प्लीमेंट करें। तो ये भी बहुत मैटर करता है कि भाई हम, हमारा टेक्निकल चैनल है तो हमें वीडियोस को डेली देना पड़ता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हमें डेली देना है, बाकी और भी बहुत सारे चैनल्स हैं जो डेली वीडियो नहीं बनाते, उसके बावजूद भी भाई बहुत अच्छे व्यूज़ आते हैं उनके। उनका रीज़न ये है क्योंकि उनके, उनको ऑलरेडी वो एक्सपीरियंस बंदे हैं जिनके तीन तीन चार चार चैनल डिलीट हो चुके हैं, जिन अच्छे लेवल पर जा कर के चैनल्स डिलीट हो गए या बंद कर दिए या डेड हो गए, फिर से वो नया चैनल शुरुआत करते हैं। तो भाई उनको एक्सपीरियंस है, उनको पता है कि भाई हमें अपने चैनल्स में अगर वीक में हम दो वीडियोस भी डालेंगे, एक वीडियो भी डालेंगे, चलनी चलनी है, क्योंकि ऑलरेडी उनके मिलियंस मिलियंस में चैनल चलते हैं, तो उनको हर चीज़ का पता होता है। तो आप भी जब मेहनत करोगे आपको भी पता चल जाएगा इन सब चीज़ों का। मुझे, मुझे एक साल हो गया काम करते करते, मुझे भी बहुत सारी चीज़ों का पता चल गया कि भाई यूट्यूब पे कैसे वर्क किया जाता है, हम कैसे अपनी वीडियोस को वायरल करा सकते हैं, काफ़ी सब चीज़ों का पता चल गया यूट्यूब पे। और आप भी इन सब चीज़ों को सीखो भाई कि भाई आ, किस तरह से हम अपनी वीडियोस के अंदर टैग लगाने हैं, टाइटल कैसे लगाना है, थंबनेल में क्या लिखना है, और भाई और भी बहुत सारी सेटिंग्स हैं जो हम ऑलरेडी बता चुके हैं अपने चैनल्स पर और आप लोग भी बता रहे, बता ही रहे हैं। बस ये है कि भाई कंटेंट तो हर किसी का सेम ही है, आपको मैं आपको बता दूं। बस ये है कि भाई आपने उसके अंदर कितना एड ऑन किया है एक्स्ट्रा, वो मैटर करता है। आपका जो प्रेजेंटेशन है, आपकी जो एडिटिंग है, वो आपने कितनी उसके अंदर मेहनत करती है, वो आपकी वीडियोस को दर्शाती है कि भाई आपकी वीडियो कितने अच्छी होने वाली है और कितनी आपकी वीडियो चलने वाली है। ठीक है, तो आपको यूनिकनेस भी लानी है, आपको डिफरेंट भी करना है लोगों से, तभी जा कर के हम एक अच्छा वैल्यूएबल कंटेंट लाएंगे। और एक्सपीरियंस मेरा यही रहा है कि भाई अगर हम यूट्यूब पे सक्सेस होना चाहते हैं तो भाई हमें अच्छा कंटेंट देना पड़ेगा, अच्छे कंटेंट के साथ साथ हमें अच्छी एडिटिंग देनी पड़ेगी, ठीक है, और वैल्यूएबल कंटेंट देना पड़ेगा। चाहे आप वही सेम टॉपिक किसी बड़े क्रिएटर्स का ले लो, वही सेम टॉपिक पर अगर आप वीडियो बना रहे हो और आपके विजुअल्स अच्छे हैं तो भाई आपकी वीडियोस को भी लोग देखेंगे। मैं यहाँ पर एक न्यूज़ चैनल से एग्जांपल देना चाहता हूँ। देखो, एक आज तक है और एक एन डी टी वी है। एन डी टी वी की जो विजुअल्स हैं आज तक के मुकाबले कोई ज़्यादा खास नहीं है। इस वजह से आज तक को लोग विजुअल्स के चक्कर में भी देखते हैं, क्योंकि उसके विजुअल्स जो हैं वो बहुत अच्छे हैं। एन डी टी वी से तो बहुत अच्छे हैं। एन डी टी वी की वैल्यूज़ हैं, कहीं ना कहीं बहुत अच्छा चैनल है एन डी टी वी, लेकिन अगर हम विजुअल्स की बात करें, उनके विजुअल्स की बात करें तो भाई आज तक बहुत अच्छा है विजुअल्स के मुकाबले।
वही सेम न्यूज़ आज तक में चल रही है, वही सेम न्यूज़ एनडीटीवी में चल रही है। लोग विजुअल्स के चक्कर में लोग आज तक को देखना पसंद करते हैं इस वजह से ही, क्योंकि कंटेंट सबका सेम है, सभी न्यूज़ चैनल्स जितने भी हैं सब सेम सेम चीज़ें दिखाते हैं, लेकिन आज तक को इसलिए दिखाते, आज तक इसलिए नंबर वन चैनल है मीडिया में क्योंकि उसके विजुअल्स हैं, उसकी जो एडिटिंग है वो एक नंबर है भाई। आप भी अगर जो अपनी वीडियोस के अंदर अपनी वैल्यू ऐड करोगे और कंटेंट अच्छा दोगे तो भाई आपकी वीडियोस को भी लोग देखेंगे। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आ गया होगा मैं आपको क्या समझा रहा हूँ। I hope video अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.